नमस्कार में बॉबी जा, MNS News Life में आप सभी का स्वागत थे आए देखते हैं एक निजर आज की हेड्लाइन पर गुजरात में ये बॉलिवूड एक्टर करेंगे बीजेपी के लिए प्रचार अब बीएफ से पैसा निकालना हुआ आसान मतुरा से लोगसभा प्रत्यासी हिमा मालिनी पर आचार सहीता उलनंगन का मुकदमा दर्ज भीड उटाने के लिए किया था अशलील डान्स अब खबरे विस्तार से गुजरात लोगसभा और विधान सभा उप्चुनाओं के लिए बीजेपी ने अपने 40 स्टार प्रचारों के लिस्ट जारी की है इस लिस्ट में प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी, अमिज शाह, राजनाथ सींग समेट कई बड़े-बड़े राजनितास शामिल है इस सब के बावजूद एक ऐसा नाम है जिन्होंने प्येम मोदी की बायोपिक में उनका किरदार निभाने वाले एक्टर विवेक ओबेरोय का है हाला कि इस लिस्ट में बीजेपी के स्टार प्रचारों में प्येम नरेंद्र मोदी, विवेक ओबरोय के अलावा अमिज शाह, नितीन गटकरी, अरुन जेटली, शुश्मा स्वराज, हिमा मालिनी समेट कई वरिस्ट नेताओं का नाम है लेकिन सब का ध्यान विवेक ओबरोय पर है जानकारी के अनुसार अपने प्येम नरेंद्र मोदी के प्रचार के दौरान विवेक ओबरोय ने कहा था कि मुझे चमचा स्टूज भक्त भाजबा के हाथों पिका हुआ तक बना दिया अब समझ आया मोदी ने पांच साल में क्या जहिला है नरेंद्र मोदी पर बने ये फिल्म राहूल गांधी को बहुत पसंद आएगी मुंबाई नौकरी करने वालों के लिए पी एफ बहुत आहम होता है हाली में सुप्रीम कोट के फैसले से नौकरी करने वालों के लिए पेंशन में बड़ी बढ़ोतिरी का रास्ता साफ हो गया है नए फैसले के ताहट सभी गमचारियों को उनकी पूरी सेलरी के हिसाब से पेंशन मिलेगी पहले लोग नौकरी बदलने के वक्त अपना फंड ट्रांसपर करा लेते थे लेकिन पिछले कुछ वर्षों में EPFO के रिकॉर्ड निकासी के लिए ज्यादा आवेदन देखने को मिला इसलिए PFO ने PFO निकासी की प्रक्रिया को आसान बना दिया मथुरा, सिने तरीका हिमा मालिनी के खिलाफ आचार सहिता उनलंगन का केस दर्ज प्रिंदावन कोदवाली में बीजेपी प्रत्याशी हिमा मालिनी के खिलाफ आचार सहिता उनलंगन का केस दर्ज किया SDM चाता के दर्ज कराई रिपोर्ट पहले दिया था नोटिस नोटिस के जवाब से संतुस्ट नहीं हुए आधिकारे वीमा अनुमती के दो दिन पूर्वा आजी आए गाउं के सरकारी स्कूल में हिमा मालिनी की हुई थी जंग सभाव हिमा मालिनी के आने सिर्पा लेकर ही जुदाने के लिए किया गया था अश्ली डान्स तो मैंनेस न्यूज लाइट की खबर देखने के लिए आज जी ब्लेए स्टोर से मैंनेस इंदी अब डानलोट करें हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें दिन्यवाद